सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं रियल real cricket 24 गेम की प्रॉब्लम के बारे में। अगर आप ये गेम खेलते हैं और आपकी गेम जो है स्टक हो जाती है, आप यहाँ पर गेम खेलते हैं और आपकी जो गेम है ऑटोमेटिक स्टक हो जाती है, आप जो है एक जगह पर रुक जाते हैं, गेम नहीं खेल पाते हैं, ओपन करते ही आपकी गेम स्टक हो जाएगी एक जगह पर, या फिर आप गेम खेल रहे हैं तब वो स्टक हो जाएगी एक जगह पर, आप गेम नहीं खेल पाते हैं प्रॉपर तरीके से। तो इसका सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसका सॉल्यूशन क्या है जान लीजिए। कई बार होता क्या है, आपके मोबाइल में जो डेटा होता है वो आपने फुल करके रखा होता है, मतलब आपके जो फ़ोन की मेमोरी है आप देख लीजिए वो कम होती है और आपने जो है उसको फुल करके रखा हो। मैं आपको दिखाता हूँ, सेटिंग में आया मैं, अबाउट अबाउट फ़ोन में आया और स्टोरेज देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको स्टोरेज चेक करिए, स्टोरेज है यहाँ पर सिक्सटी फोर जी बी इस मोबाइल की, और यहाँ पर खाली कितनी है four point one G B. At least आप जो है दस जी बी या पंद्रह जी बी खाली रखिएगा, क्योंकि कई गेम हैवी होती हैं और उनकी वजह से आपको प्रॉब्लम आती है कि अगर आप स्लो लो स्पेस होगा तो प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा मोबाइल की मेमोरी को खाली रखिए तो आपकी problem solve हो जाएगी। या फिर आप जो है मेमोरी कार्ड यूज़ कर सकते हैं, एसडी कार्ड जिसको बोल सकते हैं, जो भी आपका डेटा वगैरह होगा उसको जो है आप मूव कर दीजिए अपने मेमोरी कार्ड में। फ़ोन की मेमोरी को लगभग खाली रखिएगा, ये काम आप कर सकते हैं। देन उसके बाद आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप्स पर आ जाना है, मैनेज ऐप्स पर आना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में अपनी गेम जो है वो सर्च कर लेनी है। cricket, ये आ चुकी है Real Cricket 24, इसको ओपन करना है, स्टोरेज पर क्लिक कर लेना है, यहाँ से क्लियर डेटा पर आना है और इसका क्लियर ऑल डेटा कर देना है। याद रखिए क्लियर ऑल डेटा करने के बाद आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, फिर आपकी गेम स्टक नहीं होगी, नए तरीके से वो ओपन होगी और यूज़ कर पाएंगे आप। तो ये काम आपको कर लेना है। देन उसके बाद जो है आपको क्या करना है, जो आपकी गेम है उस पर लॉन्ग प्रेस करिए। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है बीच में ऐप इन्फो का, इस पर क्लिक कर लीजिए। ऐप इन्फो पर क्लिक करने के बाद डायरेक्टली इस पेज पर आ जाएंगे और यहाँ पर परमिशंस देखने को मिल जाएंगे आपको। ऐप परमिशन पर क्लिक करिएगा, जितनी भी परमिशंस होंगी आपको यहाँ पर अलाउ कर देनी है। देख सकते हैं मैंने परमिशन अलाउ कर दी। देन उसके बाद मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद नीचे अदर परमिशंस वगैरह भी देखने को मिल जाती हैं आपको। अगर इनको ऑप्शन आपको मिलता है इनको अनेबल करने का तो वो भी आप कर लीजिएगा अपने हिसाब से। देन उसके बाद आपको क्या करना है, आपके मोबाइल में चेक करना है कोई नेसेसरी मतलब थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वगैरह तो नहीं है। थर्ड पार्टी कोई एप्लीकेशन हो जो आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड ना कर रखी हो, कोई अदर वेबसाइट वगैरह से डाउनलोड की हो, उसको आप डिलीट कर दें और अपना पावर बटन दबाएं। पावर बटन दबा के रखेंगे तो आपके मोबाइल में रिबूट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप अपने मोबाइल को रिबूट कर लें या फिर रीस्टार्ट कर लें।
जैसे आपका मोबाइल ऑन हो ऑफ होके ऑन होगा और आप जो है गेम खेलेंगे तो आप फिर देखेंगे आपकी गेम स्टक नहीं होगी, ईजिली आप स्मूथ तरीके से गेम खेल पाएंगे। सिर्फ ये काम आपको कर लेना होगा, आपकी problem solve हो जाएगी। सो गाइस, आज के वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love.